दोस्तों मेरा एक फ्रेंड है, गाजियाबाद में रहता है, भैंसें उसकी दूध निकालता है, बेचता है। उसका भी इनकम टैक्स में केस लगा, तब पता चला कि वो दूध से काफ़ी अच्छी कमाई करता है। 20-22 लाख रुपए उसने कैश जमा करा रखा था अकाउंट में। और जब मैं उससे बात करी तो कह रहा है यार ये एग्रीकल्चर इनकम है, अभी तो माफ़ है मेरी पूरी। मैं तो शुरू से ही सोच के चलता हूँ, मैंने गूगल पे ही पढ़ा, एक दो से पूछा भी, उन्होंने कहा हाँ यार ये तो एग्रीकल्चर है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि मेरी एग्रीकल्चर इनकम कौन सी होती है। क्या मेरे पास बंगला है, बंगले में मैंने फसल उगा दी, उसे बेच दिया, क्या वो मेरी एग्रीकल्चर इनकम है? मेरे पास फार्म हाउस है, मैं उसे किराए पे दे दिया, क्या वो मेरी एग्रीकल्चर इनकम है? कई सारी वीडियो बना चुका हूँ, एक एक टॉपिक Agriculture Income के ऊपर, चाहे वो एग्रीकल्चर लैंड हो, क्या है क्या नहीं है, एक एक चीज आपकी क्लैरिटी हो जाएगी। और बड़ा हॉट टॉपिक है ये, क्योंकि Agriculture Income इंडिया में माफ है तो कई सारे लोग इसको ब्लैक मनी के रूप में देखते हैं और सरकार एक एक पॉइंट को ध्यान रखती है। अगर आप एग्रीकल्चर एक्टिविटी करते हैं तो आज की वीडियो आखिरी तक जरूर देखिएगा। पहले बता दूं, एग्रीकल्चर इनकम एग्जाम्प्ट होती है सेक्शन 10 सबसेक्शन 1 में, और इसी वजह से ही सारा खेल खराब हो जाता है, सरकार इसके पीछे पड़ी हुई है। सेक्शन 2(1A है इनकम टैक्स के अंदर। अच्छा, कई लोग कहते हैं हमें इसका स्क्रीनशॉट लेना, ये लेना है। अब मैंने क्या शुरू कर दिया, जो PPT है उसका लिंक भी गूगल ड्राइव में दे दिया है, आप मेरी वो PPT भी डाउनलोड कर सकते हैं। सब कुछ आपका है दोस्तों, सब कुछ आपके लिए। इसमें बताता है type of agriculture income exempt कौन सी है, पढ़ाऊंगा वो भी क्या है। लैंड आपकी अर्बन हो या रूरल हो, इनकम टैक्स में तो रूरल एग्रीकल्चर लैंड बेचने पे टैक्स माफ है, अर्बन पे टैक्स लगता है। लेकिन अगर मेरी इसके ऊपर एग्रीकल्चर इनकम हो रही है, चाहे वो अर्बन पे हो चाहे रूरल में हो, दोनों ही माफ होती हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने गन्ना उगाया रूरल पे तो माफ है, अर्बन पे टैक्स लग जाएगा, क्योंकि अर्बन लैंड बेचने पे टैक्स लगता है, ध्यान रखिएगा। आप प्राइवेट लिमिटेड में काम करें, लिमिटेड कंपनी में, ट्रस्ट बनाएं, एचयूएफ में, फर्म में, प्रोप्राइटरशिप, सब जगह एग्रीकल्चर इनकम माफ है। इंडिया की जो टॉप 10 कंपनियां हैं वो प्राइवेट लिमिटेड हैं जो एग्रीकल्चर इनकम करती हैं और उनका टैक्स माफ है। छोटे छोटे किसान के आदमी के पास तो बेचारा स्ट्रगल कर रहा है, वो कहाँ कमा पाएगा। लेकिन बड़ी बड़ी कंपनियों ने तोड़ ढूंढ लिए हैं, मोटे मोटे लैंड बैंक ले लिए हैं, किसान लगा दिए हैं और सारी इनकम माफ है। बहुत ज़्यादा आईटीआर फाइल करने की जरूरत नहीं पड़ती अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम 2.5 लाख तक ही है तो। एग्जाम्पल, अगर आपकी 1.5 लाख की एग्रीकल्चर इनकम है, एग्जाम्पल के लिए 1 लाख का आपका एफडी का इंटरेस्ट आता है और 50,000 रुपये का रेंट आता है, तो आपके केस में क्या हो गया, 1.5 और एक 2.5 और एक 3, 3 लाख हो गई। यानी कि 3 लाख के केस में आपको अब आईटीआर भरनी पड़ेगी, क्योंकि आपकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो पार हो गई है। हालांकि टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि अगर आप ओल्ड में भी जाओगे तो 5 लाख तक तो टैक्स नहीं है, रिबेट मिल जाती है, नए वाले में 7 लाख तक की हैगी। अब क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी एग्रीकल्चर इनकम माफ है। सारे पॉइंट क्लियर होंगे इसमें। सेक्शन 2(1A क्या कहता है मेरा, जो मैंने आपको दिखाया अभी, क्या कहता है वो, तीन हेड हैं, एक दो तीन, ये भी एक मेन है, इसको भी ले लेता हूँ। चार हेड इंपॉर्टेंट है आपके। Income from sale of agriculture produce, यानी कि कोई भी अगर आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कर रहे हो, प्रोड्यूस वर्ड है प्रोड्यूस, ट्रेडिंग नहीं है, यानी कि एक आदमी अगर गेहूं पैदा कर रहा है और बेच रहा है डायरेक्टली तो वो एग्रीकल्चर इनकम है, पूरी माफ है। एक आदमी गेहूं पैदा कर रहा है, उसने किसी को बेच दिया, उसकी तो इनकम माफ है। अगर वो आगे कोई ट्रेडिंग कर रहा है तो माफ नहीं है, प्रोड्यूस वर्ड है। Rent from agriculture land being used for agriculture purpose, किसी के पास लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड है, चाहे वो रूरल है या अर्बन है, उसने किसी को पट्टे पे दे दिया, उससे उसको रेंट आ रहा है तो भी माफ है। यानी कि मेरे पास होता है हर महीने एक करोड़ का रेंट आ जाए, जस्टिफिकेशन प्रॉपर होनी चाहिए इसकी, मैंने पट्टे पे दे दी तो माफ है। इसी लैंड पे एग्जाम्पल के लिए किसी ने बोला शूटिंग करनी है, शाहरुख खान ऐसे करेंगे, ऐसे करके करने लग गए, पैसे मिल गए एक करोड़ रुपया शूटिंग का, वो टैक्सेबल है। क्यों? एग्रीकल्चर के लिए यूज नहीं हुई है, वो आपने शूटिंग के लिए यूज करी है। देखा कितना बारीक फर्क है। लैंड तो यूज होनी है लेकिन एग्रीकल्चर के लिए यूज होनी है, कोई भी यूज करे एग्रीकल्चर के लिए यूज करे, उसके ऊपर प्रोड्यूस करे। Rent from house being used, फिर यहाँ यूज्ड वर्ड है, एज ए स्टोर हाउस और ड्रिलिंग हाउस। हो सकता है मेरा खेत है बहुत बड़ा, मैंने उस खेत के पास में एक घर बना दिया जहाँ पे मैं इसको स्टोर करूंगा अपने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को, जो मैंने गेहूं वेहूं चावल बनाए। हो सकता है आपने बड़ा वाले ने बोला कि यार एक काम कर यार, ये मैं भी शेयर कर लेता हूँ तेरे साथ, मेरे भी यहाँ चावल रख ले, मैं जो रेंट दे दूंगा हर महीने। तो क्या हो गया, यूज हुआ है एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, तब भी आपको उसके रेंट के ऊपर कोई टैक्स नहीं देना, agriculture Income है। इनकम फ्रॉम नर्सरी, छोटे छोटे पौधे बना के आप दे रहे हो, किसी को बेच रहे हो, बहुत देखा होगा आपने सड़कों पे, लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, इसकी इनकम भी माफ होती है, इसे भी एग्रीकल्चर माना जाता है। चार पॉइंट हैं लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड। अब इनका क्रक्स क्या है, आपके पास लैंड होनी जरूरी है, यानी कि अगर आप किसी एग्रीकल्चर इनकम को माफ कराने की बात कर रहे हो तो लैंड वर्ड वहां पे होना जरूरी, लैंड यूज होना जरूरी है, अपनी हो किराए की हो कोई फर्क नहीं पड़ता। कल्टीवेशन जरूरी है, यानी कि खेती जरूरी है, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रट लो इसको, कैसे बताता हूँ, एग्जाम्पल भी दूंगा आपको मैं कि कौन सी चीज़ है कौन सी चीज़ नहीं है। ये लो जी आपके एग्जाम्पल आ गए। हमेशा प्रैक्टिकल काम करता हूँ दोस्तों मैं, शेयर करना मेरी वीडियो यार, थोड़े व्यूज़ कम आ रहे हैं और दो लाख भी नहीं हो पा रहे हैं मेरे, पता नहीं क्यों, हो जाएंगे आप लोगों तो। एक आदमी ने फल उगाए, ट्री उगाए, किसमें, बंगले में, बंगले के अंदर बड़े बड़े उसके पेड़ आ गए, किसके, चंदन के, तो क्या होगा, उसने बेच दिया, पचास लाख आ गए, agriculture Income माफ है, not on agriculture land, taxable होगा, टैक्स लगेगा। वो जो चंदन के पेड़ बेच रहा है, एग्जाम्पल दिया मैंने बहुत बढ़िया, क्योंकि एग्रीकल्चर लैंड पे नहीं है, ये बंगले में हुआ हुआ है, समझ गए। तो लैंड वर्ड क्यों क्या अर्थ है, लैंड होनी चाहिए, चाहे अपनी हो चाहे किराए की हो, और कल्टीवेशन जरूरी है। यहाँ पे कल्टीवेशन तो है, उसने चंदन के पेड़ तो उगाए, लेकिन एग्रीकल्चर लैंड नहीं, बंगला है।
सेल करें फ्रूट, फार्म हाउस पर है, लीज बेसिस पे लिया है, शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए लिया है, एक साल के लिए लिया, एग्जेम्प्टेड है। क्यों? एग्रीकल्चर एक्टिविटी है, मैंने वहां पे ग्रो करा है, रेंट पे लिया क्या फर्क पड़ता है, मेरी लैंड नहीं है, तो जब मैंने रेंट पे ले लिया है तो जिसको रेंट मिल रहा है उसका भी माफ़ है, और जब मैं ग्रो करके बेचूंगा फ्रूट्स वगैरह, मेरी भी वो agriculture Income ही है और माफ़ है पूरी पूरी। Income from export of agriculture produce, मैंने गेहूं उगाए, चावल उगाए, बढ़िया क्वालिटी के बासमती के, मैंने यूएस से भेज दिया है, तब भी माफ़ है। क्यों माफ़ है? एग्रीकल्चर एक्टिविटी है, एग्रीकल्चर लैंड पे और प्रोड्यूस करा है मैंने, मैंने ट्रेडिंग नहीं करी है, प्रोड्यूस करा है मैंने, पैदा करा है खुद मैंने। क्या फर्क पड़ता है मैं किसी साहूकार को दूं, या सरकार किसी को बेचूं, किसी बंदे को दूं, यूएसए में दूं, मैंने तो प्रोड्यूस करा है ना, मैं कहीं भी दूं आगे, एग्जेम्प्टेड है। शुगर केन टू गुड़, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैंने शुगर केन से गुड़ बनाया, क्या ये टैक्सेबल है, एग्जेम्प्ट है? टैक्सेबल है। क्यों टैक्सेबल है? लैंड पर यूज नहीं हो रहा है यहाँ पे, और ये कल्टीवेशन में भी नहीं आता है, तो टैक्सेबल है। हाँ, एग्जेम्प्ट होगा अगर कोई मार्केट ही नहीं है इसकी। देखो बड़े कॉम्प्लिकेटेड केस होते हैं। मैं कह रहा हूँ कि ये टैक्सेबल है शुगर केन से गुड़ बनाना, गन्ने से गुड़ बनाना, लेकिन एग्जेम्प्ट भी हो सकता है। कब एग्जेम्प्ट होगा? आपके पास, आप ऐसी जगह पर हो जहां पर आपका गन्ना बिक ही नहीं सकता, तो क्या हो गया वो, इसका मतलब आपका डायरेक्ट नेक्सेस हो गया गुड़ से। जब गुड़ ही बिकेगा तो मेरे गन्ने की एक्टिविटी बेकार हो गई, तो टैक्सेबल हो जाएगा, सॉरी एग्जेम्प्ट हो जाएगा फिर, ठीक है। सेल करने हैं फ्लावर और नर्सरी प्रोडक्ट्स को, कभी भी आप फूल बेचते हो या नर्सरी से बेचते हो, एग्जेम्प्टेड है। क्यों? सॉइल पर हो रहा है और पॉट में हो रहा है, अदरवाइज बिजनेस इनकम हो जाएगी। जब कभी भी आप नर्सरी करते हो, आप ज़मीन यूज़ नहीं कर रहे हो, लेकिन एक पॉट बनाते हो, उसमें मट्टी होती है, उसमें उगाते हो, तभी तो बनते हैं, हालांकि वहाँ मट्टी भी होती है, तो नर्सरी से है। अच्छा, इंश्योरेंस रिसीव हो गया डैमेज क्रॉप का, किसान ने चावल लगाए और वो बेकार हो गया, बाढ़ आ गई, कुछ भी आ गया, एग्जेम्प्टेड है। नेचर तो रिसिप्ट क्या है, एग्रीकल्चर रिसिप्ट ही तो है। अगर वो बेचता तो उसको Agricultural Income होती, अब बर्बाद हो गई, अब भी तो उसको एग्रीकल्चर रिसिप्ट ही आ रही है, तो इंश्योरेंस भी माफ है। बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब आएगा important question, mushroom farming. Mushroom क्या है? हवा में होती है, जमीन में उसको नहीं करते हैं, उसका तरीका थोड़ा सा अलग होता है, वो भी एग्जेम्प्ट है। क्यों? एयर सॉइल की वजह से। उसे बोला था एयर सॉइल है, एयर में है, लेकिन एयर की सॉइल तो ले रही है ना वो, जमीन का ही तो पार्ट हो गया, वो सॉइल कहाँ से आ रही है उसमें, इसलिए। फिश फार्मिंग, झींगा मच्छी कर रहे हैं, मान लो फिश फार्मिंग कर रहे हो, नो एग्रीकल्चर लैंड, ये एग्रीकल्चर लैंड पे नहीं हो रहा है और कल्टीवेशन भी नहीं हो रहा है, तो टैक्सेबल है। हाँ, एटीपी में सोसाइटी को कुछ सेक्शन में एग्जम्पशन मिल जाती है, टैक्सेबल है, लेकिन एटीपी में कुछ छूट मिल जाती है, जैसे हमें एटीसी में मिलती है, एटीटीटी में मिलती है, ऐसी जो फिश फार्मिंग करते हैं उसको कुछ एग्जम्पशन मिलती है, अदरवाइज सबकी टैक्सेबल है। बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिए हैं, इससे आप आइडिया लगा लो। और बहुत सारी चीज़ें और भी हैं, ये रहे जो कहने को तो एग्रीकल्चर एक्टिविटी है लेकिन टैक्सेबल है। मैंने पूरी लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप PPT से भी चेक कर लेना। जैसे मधु मधुपालन मधुपालन टैक्सेबल है, साल्ट फ्रॉम सी टैक्सेबल है, कई सारी चीज़ें हैं जो टैक्सेबल है, एग्रीकल्चर इनकम में नहीं आती। कहने को एग्रीकल्चर एक्टिविटी, जैसे दूध निकालना, मेरा दोस्त का केस है, वो भी एग्रीकल्चर एक्टिविटी नहीं है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको video कैसी लगी, किसी टॉपिक पे चाहते हो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। कोई क्वेरी है मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं डेली बेसिस पे सारी क्वेरी का रिप्लाई देता हूँ। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट video है, जैसे मेरा दोस्त फंस गया है, उसको लगा दूध बेचना एक एग्रीकल्चर एक्टिविटी है, सारा कैश लेके बैंक में जमा कराता रहा, आईटीआर भी नहीं भरी उसने। मैं नहीं चाहता कई सारे लोग इस दुविधा में रहते हैं, इस video को जितना हो सके व्हाट्सअप, फेसबुक सब जगह शेयर करें ताकि लोगों को पता चल पाए कि क्रक्स क्या है, agriculture Income क्या है। और मेरी पूरी सीरीज जरूर देखिएगा जो मैंने एग्रीकल्चर एक्टिविटी पे बनाई हुई है। जल्द मिलूंगा अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार।